अब हम सोलहवीं प्रतिज्ञा पर आते हैं। तो बाबा साहब द्वारा जो हमें सोलहवीं प्रतिज्ञा दिलाई गई है, वो सोलहवीं प्रतिज्ञा है कि मैं झूठ नहीं बोलूंगा। जीवन में इंसान को सच ही बोलना चाहिए, सच के सिवा कुछ नहीं बोलना चाहिए। अब अगर हम अदालतों में देखें तो मैं तो क्योंकि एडवोकेट हूं, वकील हूं, तो हम भी अदालत में जब कोई गवाह आता है तो उससे कहते हैं कि भाई आप इस बात की शपथ लो कि मैं सच बोलूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं बोलूंगा, ये शपथ दिलाते हैं। तो सच जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है। जैसा मैंने अभी पीछे भी बताया, जो प्रतिज्ञा बाबा साहब ने हमें दस पारमिताएं जो बताई बारहवीं प्रतिज्ञा में, उसमें भी मैंने सत्य जो है ये एक पारमिता है। और यहां भी जो झूठ ना बोलना, झूठ ना बोलने का मतलब किसी भी तरह से हमारी वाणी पर इतना हमें कंट्रोल होना चाहिए कि हम किसी भी हालत में झूठ ना बोलें, न किसी बात को बढ़ा चढ़ाकर बोलें, न किसी बात को छुपाकर बोलें, न हम किसी की चुगली करें और न ही हम बेवजह की बात करें। तो ये जो है हमारी वाणी को शुद्ध करने के लिए जो शील का मार्ग है, शील के चौथे सिद्धांत के अंतर्गत जो आता है, वो चौथे सिद्धांत के अंतर्गत जो शील का मार्ग आता है कि मैं झूठ नहीं बोलूंगा, उसी के लिए है। और उसी के लिए पाली भाषा में भगवान बुद्ध ने हमें समझाया था, मूसा वादा वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी। तो ये जो सोलहवीं प्रतिज्ञा है वो झूठ से दूर रहने की प्रतिज्ञा है।